बिसमिल्लाहिराहमानिराहिम चले हैं मैं आपको इंग्रीडियन पिताती हूं तर्किश ब्रैड के ये चार कप मैदा है प्लेन फ्लावर ये एक टेबल स्पून यीस्ट और एक टेबल स्पून शूगर है ये क्वाटर कप ओलिव आइल है है चौथा हिसा और ये आदा कप पानी आगए घरम पानी नेम गरम पानी और ये नेम घरम दूद है तो चलें इसको हब हम डोको मिक्स करते हैं आपको बताते हैं कैसे इसको करना है आपके साथ मिलके बनाते हैं चलें जी यह हो गया इसमें हम डालते हैं दूद बिसमिल्ला इरह्मान इरहीम और इसमें हम यह डाल के शूगर और जीस्ट मिक्स करते हैं कुछी तरह स्क्रेप कर लें तब इसको मिक्स करते हैं अब इसमें डालते हैं हम पानी गरम पानी नमक नमक मेरा किदर रहें नमक निवाने बताया नमक भी डालना एक इसम्पून नमक नमक कि एकी स्पून में बाख और ये चोथाई कप अलिव ओई ले हैं कि इसको बस मिक्स करें पर ले तो फिर इसमें अपना फ्लावर थोड़ा थोड़ा कारके इसको मिक्स करते हैं कि इसमें अपना फ्लावर मिक्स करते हैं थोड़ा करके इसको मिक्स करते हैं थोड़ा करके करना हिस्ट करके इसके कि अवगज़ान जगवाए झाते हैं अपना और उगड़ा हैं किरग एक बल्गभी कि começar अवगई कर प случае रवगई कर दो अवगज अच्यांैं क 1996 बेंब़ा भलाभ सकते होा है कि आरही है कि अज़ कि बड़ें और बार को अबस्टार सोचिट जाले एक लाई इसे घगे रगब बंप應該से हैं। कि अज़ कि अज़ एक घु़ कि रगगा हैं। कि अज़कि गया जाओता हैं। कि अज़कि रगगा हैं। झाल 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 कि अच्छा जाल गया आटा चलागिया अच्छा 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 गया इसको अच्छी तरह अब विस्क यूज नहीं होगी क्योंकि अब थोड़ा सास तो जाएगा अब हम स्पून के साथ इसको तो मिक्स करते हैं बाकी जो रह गया था लास्ट वन बास इसको ची तरह मिक्स कर लेना है और इसको आसी रखना है यह हमारी कंसिस्टेंटी आसी होगी रनी साथ हुआ हुआ है किस utilizar अ थे बीक्स है मारा आटटा डो तो उसको हमने उपर ओइल स्प्रे कारें अगर्स पास प्रेशे हो आप स्पूर्ल के साथ ऊपर टाल दे एक उपर पर रखर गण्टों के सुपर बदे और पिर इसको कवर कर ना तो इसको कही नहीं कर स्टेम् जगह पे जहां यह अपने साइज में डबल हो जाये । फिर खेडा बंये हम इसके सबताइबी हो गया है इसको अब हम कबर कर देते हं ऑका तो बिसमल्लारहमानिराहीं यह मेरा डोर आइस हो गया है अब इसको करते हैं जिसके साथ करते हैं इस तरह का ना चाहिए स्टिकी डो रोटी या नान की तरह का नहीं होना चाहिए यह एसे स्टिकी इसको स्क्रेप करके यह देखें हुआ करती हुआ हैं यह मैं आधा यूज करते हो पहले एक बनाती हूं इसके साथ, इंदर में थोड़ा सा, खलावर, स्प्रिंकल कार लो, थोड़ा सा, तो फिर इसको, छिर जाती हुऊ है, गरा पिर थान को वोड़ा, खलावर, कर इसक 때सा कान सब्सक्रान के जैस Нशर बता हुआ है? Okay, तो को बसी क्वार केफूं की बापसलक तह दिम इसको बस्यास से स्क्रेपर यूज करते हुए इसको बस फोल्ड करना है इसे जंटली बस फोल्ड करते हैं जाना है सारी तरफ से नहीं जाना हुए छाद करते हैं ल involved करते हैं जाता हुए झाला है स्क्रेपर बस्यास से कथ रसे जाना है झाल झाल इसको अब ग्रीस प्रूफ पेपर पे में मूव करती हूँ फिर इसको फोल्ड करती है इसके ओपर दोरा सो फ्लावर डालते हैं अब इसको चीपकर ते झाला में चलिए इसको मूव करते हैं तर पेपर के उपर अब इसको हाथो के साथ फोल्ड करते हैं इसको स्प्रेल कर लेते हैं तो के साथ इसको थोड़ा सा ब्रेश कर लें और तो के साथ अगे खसे कुछब, आपने हैं, है नह बुख। एसको अज़से खवाफने खवाफ तक अगजसे बुख। अजिस बना नहीं है इसके इसको अजिस के साथ कर लें और फिर इसको से स्पोन की बैक से कर लें अजिस को करती है अजिस कोर से जिस स्वोन की। एम हैं मैं और हुड़़द्थ Draएएब ओताएबिस port बना ख सकते हैं अ hetarae मैं है अब इसको यह मैंने एक अंडे की जर्दी एक अंडे की जर्दी में एक टेबल स्पून दूद मला लिया था अब इसको ब्रिश करते हैं अच्छी तरह इसको ब्रिश करके इसको अबना मैं लगाती हूं सेसम सीड्स तिल और कलवंजी लगा के तो इसको 10-15 मिनिट ना ऐसे रखते हैं फिर इसको मैं ओवन में रखोंगी यह हमारे तिल और कलवंजी से इसको खार्णीश कर दिया है अब यह 10-15 मिनिट ऐसे मैं रखती हूं तो 10-15 मिनिट के बाद इसको ओवन में बेक करेंगे 200 पे इसको बेक करना है 200 सैंटी ग्रेड पे ओवन में और फिर इसको ग्रिल पे आठ से दस मिनिट रहके ओवन में फि 10 मिनिट हो गई है अब इसको ओवन में रखने से पहले ना इसको एक दफा फिर हम ऐसे कर लेते हैं ताकि यह अच्छी तरह प्रॉमिनेंट हो जाएं तो यह थोड़े से फिर ब्रेड फूलती है जब इसको सेट करके रखते हैं जालें जी यह बस मैं इसको ओवन में रखती हूं आसे तिंकर इसके साथ कर लेती है जैलें इसको मैं रखती हूं ओवन में इसको दूब रखती हूं यह थे माशाला वड़ा रखती हूं इसको अब ग्रील पे रखते उपर से ब्राइब वोड़न द्राइब करते हूं तो दिके एक दो में रखती जड़े ज़दे पांच में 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 हो जहें देर में नीचे दूसरा रख लेती हूं इसको बटर बास उपर थोड़ा थोड़ा बटर कर देते हैं ब्रेश कर देते हैं बटर चैलेंजी बास यह रड़ी है माशाला बड़ी चीज नरम ब्रेड बनी है यह देखें बस मेरे थोड़ी सी ना मैं मेरा देयान दूसरी तरफ गया है तो उपर से ज़्यादा ब्राउन हो गई है लेकन जली नहीं है ठीक है बड़ी नरम माशाला यह देखें पता चाल रहा है कि नरम है यह साथ मेरे झाल रहा है